नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर विशे गुपता है, मैं सिसु गहन रोग बिसेश सगे, यानि पिडियाटिक इंटेंसिविस के तौर पे मनिपाल हॉस्पिटल गुरुगराम में कारे रथ हूँ हम आज बात करेंगे, बच्चों में होने वाले मृगी के समझ्या, यानी बच्चों में होने वाले दोरे, या फिर कुछ दूसरे सब्दों में कह सकते हैं, एपिलेप्सी या सीजर्स के बारे में, आज आप से कुछ बाते डिसकस करेंगे म्रीगी एक ऐसी समस्या है जिसमें दिमाग का समाने कारिय असमाने रूप से करता है जिसमें दिमाग एक असमाने तरंगे सरीर के नर्स में भेज़ती है जिसमें मतलब तंतरी काओं में और जिसकी वज़़ से बच्चों के सरीर में अबनॉर्मल या असमाने रूप से पहार से संबंदित और कुछ कारण होते हैं infection brain के infection के वज़े से यह मिरीकी के रोग आते हैं कुछ बच्चे जिनको जन के समय oxygen की कमी होने से brain में कुछ अस्विदाय हो जाती है जिस वज़े से उनको बाद में चलके मिरीकी की रोग आते हैं इन कुछ कारणों के अलावा भी बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जो अभी भी research पर available हैं हम इन मिरीकी की रोगों को basically medical examination और कुछ investigation से diagnose कर सकते हैं इसके लिए बच्चे को immediately hospital लाना जुरूरी है और उनको भरती कराकर इन investigations को करवाना जुरूरी है इन में से प्रमुक तोर पर जो investigation important है वो है elective encephalography मतलब दिमागी easy और MRI brain इन दोनों को करनाने के बाद हम बहुत हद तक बच्चों की diagnosis तक पहुँच पाते हैं AJ parents मैं आपको ये बात बताना चाहूंगा कि अगर सही समय पर MRI का इलाज किया जाएगा तो इनकों कुछ दवाओं से और कुछ तरीकों से MRI को पुरूर रूप से कंट्रोल किया जा सकता है इसी के साथ नमस्कार